स्वागत है आपका Namaste india news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात करें मौसम विभाग के लेटेस्ट अपडेट की। मौसम विभाग ने ताज़ा अपडेट जारी किया है मानसून को लेकर और दोस्तों आने वाले चार जुलाई तक मानसून देश के नब्बे फीसदी हिस्से को कवर कर लेगा और जल्द इन क्षेत्रों में दस्तक देगा। आइए जानते हैं इस लेटेस्ट अपडेट को विस्तार से। दोस्तों वीडियो शुरू करना है इससे पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहे आप देश की सभी कैटेगरी के अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार अपडेट जारी कर दिया गया है और चार जुलाई तक देश के नब्बे फीसदी हिस्से तक जो है मानसून कवर कर लेगा और इक्कीस को महाराष्ट्र पहुंचने का अनुमान था, जो कि पहुंच चुका है मानसून। और भारतीय मौसम विभाग के अनुसार सोमवार को बताया गया था कि दक्षिण प्रायद्वीप पर चक्रवाती वायु का असर खत्म हो गया है और ऐसे में अब दक्षिण पश्चिम मानसून के इक्कीस जून तक महाराष्ट्र में पहुंचने की उम्मीदें जताई गई थी, जो कि पहुंच चुका है और आने वाले दो से तीन दिनों में यह महाराष्ट्र के बाकी सभी हिस्सों को कवर कर लेगा। और दोस्तों चौबीस या पच्चीस जून को जो है संपूर्ण महाराष्ट्र को कवर करते हुए यह मानसून आगे बढ़ेगा। साथ ही मानसून के चार जुलाई तक देश के नब्बे फीसदी हिस्से को कवर करने की मौसम विभाग द्वारा अनुमान जताया गया है। यानी कि लगभग लगभग देश के अधिकांश भागों में मानसून पहुंच जाएगा चार जुलाई तक। पुणे स्थित मौसम विभाग ने कहा है कि मानसून के पूरे महाराष्ट्र को कवर करने की संभावना है। मराठवाड़ा और विदर्भ जैसे सूखे इलाकों में भी अच्छी बारिश की उम्मीदें हैं। इन इलाकों में अभी भी जल संकट का सामना करना पड़ रहा है और विभाग के अनुसार अरब सागर में उठे चक्रवात वायु के कारण मानसून में देरी हुई है और इसका असर खत्म होने के बाद अब मानसून फिर से तेजी से आगे बढ़ रहा है। एक अधिकारी ने कहा है कि देरी के बावजूद मानसून के इस महीने के अंत तक कर्नाटक, तमिलनाडु और तेलंगाना के बाकी हिस्से, ओडिशा और पूर्वोत्तर में पहुंचने का अनुमान है। उन्होंने कहा कि वायु के असर के खत्म होने के साथ ही मंगलवार को गुजरात के कच्छ और सौराष्ट्र तक पूर्वी राजस्थान में भारी बारिश हो सकती है। इसके अनुसार सोमवार को गुजरात, गोवा और मध्य प्रदेश में भी कई जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश हुई और मानसून अगले हफ्ते मध्य प्रदेश पहुंच सकता है। उत्तरी सिक्किम में बादल फटने के बाद भारी बारिश हुई है। वहीं मुंबई, दक्षिण कोंकण में अगले दो दिनों में होगी भारी बारिश। दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार सोमवार को अगले दो दिनों में मुंबई और उसके आसपास के इलाकों में मध्यम बारिश और दक्षिण कोंकण में इस दौरान भारी बारिश का अनुमान जताया गया है। विभाग के अधिकारियों ने बताया है कि मराठवाड़ा क्षेत्र में कुछ हिस्सों में बारिश, मध्य महाराष्ट्र और इलाकों में विदर्भ में कमी से मध्यम बारिश की उम्मीदें हैं। वहीं दिल्ली एनसीआर में बादल छाए रहे और कई जगहों पर धूल भरी आंधी के साथ हल्की बूंदाबांदी दर्ज की गई। इसके अलावा चिलचिलाती धूप और गर्मी से थोड़ी राहत मिली है। शिमला, धर्मशाला, डलहौजी समेत हिमाचल प्रदेश के आधिकारिक क्षेत्रों में सोमवार को बारिश का मौसम सुहावना रहा। वहीं रोहतांग, पांगी और भरमौर में हिमपात भी हुआ। गुजरात, गोवा और मध्य प्रदेश में भी कई जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई और मानसून अगले हफ्ते मध्य प्रदेश पहुंचने वाला है। उत्तरी सिक्किम में बादल फटने के बाद भारी बारिश हुई है।
देखिए दोस्तों, लगभग लगभग जून जून के जो लास्ट वीक है उसमें लगभग संपूर्ण भारत में मौसम पहुंच जाएगा और मानसून अपना प्रकोप दिखाएगा। तो लेटेस्ट अपडेट था मानसून को लेकर, यानी कि 4 जुलाई तक लगभग लगभग संपूर्ण देश में फैल चुका होगा मानसून। तो तैयार रहे मानसून के स्वागत के लिए और जिन क्षेत्रों में प्री मानसूनी वर्षाएं शुरू हो चुकी है वहां जल्द ही मानसून दस्तक देगा आने वाले बहत्तर से अड़तालीस घंटों के अंदर। तो दोस्तों लेटेस्ट अपडेट मानसून को लेकर वीडियो को शेयर करें जैसे ताकि सब लोग जान सके मौसम विभाग के ताज़ा अपडेट को और सावधान सतर्क रह सके। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Namaste india.